नमस्कार दोस्तों, MOBILE MENTOR में आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम जो है आज जो है बेसिक मैथ्स लेने वाले हैं, जो कि हमने अभी तक बेसिक मैथ्स के दो लेक्चर लिए हैं। आपने इससे पहले वाले नहीं वीडियो देखे हैं तो आप देख लीजिए, because reason is that तभी आपको आगे के नम-, जो लेक्चर्स हैं उसमें समझ आएगा, आगे के कंटेंट्स आपको डीपली समझ में आएंगे। तो आप म-, मेरे अर्लियर जो बेसिक मैथ्स के जो दो लेक्चर्स हुए हैं वो ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए, हम जो बेसिक मैथ्स जो लेने वाले हैं वो इस बुक में से लेने वाले हैं, मैजिकल बुक और फास्ट ट्रैक मेंटल मैथ्स और Vedic Maths बुक है। बहुत ही अच्छे तरीके से ऑथर ने लिखा है। आप जो है ये बुक ज़रूर परचेज़ कीजिएगा, because ये बुक से ही हमने पूरे कंटेंट्स जो है आपको पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। एंड मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये बुक में जितनी भी ट्रिक दी गई है वो सभी ऑनलाइन अवेलेबल है। उनके द्वारा इस बुक में जितनी भी ट्रिक दी गई है सब लोगों ने Vedic Maths की कोचिंग जो है यहीं से शुरू किए हैं। तो ये बुक आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको मैं बताना चाहूँगा कि ये जो बुक है, ये जो बुक है ये सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए ज़रूरी है, as well as standard four to ten के लिए भी ये ज़रूरी है। यानी कि जो भी बंदा ऐसा समझता है कि भाई मेरे लिए मैथ्स बहुत ही टफ सब्जेक्ट है, टफेस्ट है, तो वो बंदे जो है ये बुक परचेस करके प्रैक्टिस कर सकते हैं, उनको मैथ्स बहुत ही डेफिनेटली ईजी हो जाएगा। और ये वर्ल्ड में largest selling Vedic maths book है, यानी कि इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है। 110 कंट्रीज़ में भी ये लॉन्च हो चुकी है और 110 कंट्रीज़ में ये परचेज़ की जाती है। तो ये एक इंटरनेशनल ऑथर है, आप इनकी बुक ज़रूर बाय कीजिएगा, ठीक है। वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इसकी लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, so don't worry about it. सभी जगह पे जो भी आप कहीं से भी अगर वीडियो देख रहे हैं तो ये आपकी कंट्रीज़ में भी अवेलेबल है, ठीक है। तो आप किसी पोर्टल पे जाके अगर आप magical book for fast track mental maths सिर्फ इतना सर्च करोगे तो आपको ये बुक अवेलेबल हो जाएगी। ये इसका पिक्चर है और इस तरीके से बुक दिखती है, ठीक है। सो चलो बढ़ते हैं आगे। देखिए, पिछले लेक्चर्स में जो है हमने टेन, टेन तक के जो है रियल नंबर तक की डेफिनेशन कवर की थी। अभी जो है हम लेने वाले हैं परफेक्ट स्क्वायर। तो परफेक्ट स्क्वायर की डेफिनेशन यहाँ पर देखिए, ये ऑनलाइन बुक है तो थोड़ा सा बराबर नहीं दिख रहा है, बट परफेक्ट स्क्वायर की लैंग्वेज क्या है, an integer whose square root is a counting number is called perfect square. देखिए, काउंटिंग नंबर का मतलब क्या हुआ, जिसको हम काउंट कर सकते हैं, जिसको हम काउंट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल 1 2 3 4, ये काउंटिंग नंबर है, ठीक है। तो काउंटिंग नंबर ये होते हैं, हम कभी भी इस तरीके से काउंट नहीं करते 1.1, 1.01 इस तरीके से काउंट नहीं करते। हम क्या काउंट करते हैं, 1 2 3 4, ठीक है।
तो ऐसे काउंटिंग नंबर जिसका स्क्वायर रूट जो है, स्क्वायर जो है वो परफेक्ट स्क्वायर, सॉरी जिसका नंबर जो है वो क्या बने, परफेक्ट स्क्वायर बने। समझ में आ रहा है? देखिए यहाँ पर दिया गया है अ काउंटिंग नंबर वो square root is a counting number. ऐसा काउंटिंग नंबर जिसका स्क्वायर रूट जो है वो काउंटिंग नंबर निकले। फॉर एग्जांपल देखिए यहाँ पर नंबर वन दिया गया है, नंबर फोर दिया गया है। फोर का रूट निकालिए, two into two four, nine, three into three nine, sixteen, twenty five, thirty six, forty nine, sixty four. अब देखिए परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है ये समझिए आप सबसे पहले। देखिए कोई भी नंबर खुद से ही मल्टीप्लाई होता है तो वो परफेक्ट स्क्वायर हो जाता है, और वो भी कितनी बार, एक बार। फॉर एग्जाम्पल वन इंटू वन, तो ये बना वन स्क्वायर और इसका स्क्वायर बना वन। उसी प्रकार टू इंटू क्या करेंगे, वन करेंगे या टू करेंगे, टू करेंगे, तो ये बना टू स्क्वायर, ये क्या बना फोर। उसी तरीके से three into three is equal to क्या बनेगा, नाइन, यानी कि ये थ्री स्क्वायर बना और ये बना नाइन। उसी प्रकार four into four, four square, ये बना सिक्सटीन। उसी प्रकार five into five that is a five square, ये बना ट्वेंटी फाइव। तो ये जो, ये जो नंबर है ये क्या है, ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। आप, आपको दिखाई दे रहा है हम उसी नंबर को अपने आप से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यानी कि वो नंबर अपने आप से एक ही बार मल्टीप्लाई रहा है, वो नंबर एक तो यहाँ पर रखा है वो और दूसरी बार, तो ये स्क्वायर बन रहा है, तो ये परफेक्ट स्क्वायर आपका हो गया। Is it clear? उसी प्रकार PERFECT CUBE देख लेते हैं। PERFECT CUBE जैसे परफेक्ट स्क्वायर की डेफिनेशन है उसी प्रकार PERFECT CUBE की भी डेफिनेशन है। एन इंटीजर वुज क्यूब रूट, जिसका cube root is a counting number is called PERFECT CUBE. For example one eight twenty seven sixty four one twenty five. देखो स्क्वायर में क्या हुआ था, ध्यान दीजिए, स्क्वायर में क्या हुआ था, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ स्क्वायर में क्या हुआ था। तो स्क्वायर में क्या हुआ था, one into one is equal to one square, two into two is equal to two square, three into three is equal to three square, four into four is equal to four square, five into five is equal to five square. उसी प्रकार अब क्यूब में क्या होगा, क्यूब में क्या होगा, one into one into, okay, one into, sorry यहाँ पर मेरे लिखने में गलती हो गई, one into one into one is equal to one cube. समझ में आ रहा है, वही नंबर अपने आप से तीन बार मल्टीप्लाई हो रहा है। फिर उस प्रकार two into two into two is equal to two cube, तो ये बनेगा वन और ये बनेगा टू टू जा फोर, फोर टू जा eight, three into three into three, तो ये क्या बना, थ्री क्यूब बना, तो ये क्या बना ट्वेंटी सेवन। उसी प्रकार four into four into four that is a four cube that is a sixty four. तो five into five into five is equal to five cube is equal to one twenty five. तो ये जो है ये PERFECT CUBE है। Is it clear? तो इसका अगर हम क्यूब रूट निकालेंगे, इसका अगर हम ओरिजिनल नंबर देखेंगे तो ये क्या है, ये काउंटिंग नंबर ही है। तो यही ये चीज़ ये कहना चाहता है। तो देखिए होप सो आपका definition number eleven and twelve clear है।
देखिए मैं बहुत ही बेसिक से मैथ्स ले रहा हूँ, बहुत स्टार्टिंग से, बिकॉज रीज़न इज़ दैट मैं ये मानता हूँ कि जो भी बंदे ये प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको मैथ्स टफ लगता है। उनको क्या लगता है? मैथ्स टफ लगता है, उनको मैथ्स आता ही नहीं, ऐसा समझ के मैं पढ़ा रहा हूँ। तो कृपया आप बेसिक से देखिए, एक एक चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, ठीक है। चलो बढ़ते आगे। ARITHMETIC PROGRESSIONS. ARITHMETIC PROGRESSIONS का मतलब क्या है? The given number are said to be ARITHMETIC PROGRESSIONS if the difference between any two, two consecutive number in the set is the same. देखिए दो कॉन्सिक्यूटिव नंबर के बीच में डिफरेंस सेम है तो वो क्या है? ARITHMETIC PROGRESSIONS है। कैसे? देखिए फॉर एग्जांपल हम इवन नंबर लेते हैं 2 4 6 8 10, ये क्या है? इसके बीच में डिफरेंस क्या है? दो नंबर के बीच में डिफरेंस क्या है? दो का है। तो ये ARITHMETIC PROGRESSION की सीरीज है, यस ऑफ कोर्स है। ऑड नंबर ले लो 1 3 5 7 9, क्या इसके बीच में डिफरेंस सेम है? डिफरेंस ऐसा नहीं है कि, आ, नंबर 2 ही होना चाहिए, डिफरेंस कोई भी हो सकता है। उसी प्रकार हम ले लेते हैं फॉर एग्जांपल कोई पर्टिकुलर नंबर हम ऐड कर देते हैं 1 6 11 16 21, तो ये देखो इसमें क्या हो रहा है, नंबर 5 ऐड हो रहा है, हो रहा है या नहीं? तो क्या ये ARITHMETIC PROGRESSION की सीरीज है? ऑफकोर्स ये है, बिकॉज दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर के बीच में डिफरेंस क्या होना चाहिए? सेम। उसी तरीके से जितने भी टेबल्स हैं, टेबल्स मालूम है हम, चलो 6 का टेबल बोलते हैं, 6 1 जा 6, फिर 12, 6 2 जा 12, 18, 6 3 जा 18, 24, 6 4 जा 24, 6, अ, 5 जा 30। अब देखिए ये दो नंबर के बीच में डिफरेंस कितना है, 6 का ही आ रहा है। तो जितने भी टेबल्स है वो क्या है, ARITHMETIC PROGRESSIONS की सीरीज है पूरी की पूरी। इज इट क्लियर? तो यहाँ पर यही चीज़ कहना चाहता है कि दो नंबर के जो आपको सीरीज ऑफ नंबर दी गई है उसमें अगर डिफरेंस, अगर दो नंबर के बीच में डिफरेंस सेम है तो वो ARITHMETIC PROGRESSION। अगर कहीं पर फॉर एग्जांपल मैंने लिख दिया 1 3 5, फिर 11 21 कर दिया, तो क्या ये ARITHMETIC PROGRESSION है? मुझे बताइए, ये ARITHMETIC PROGRESSION से नहीं है, बिकॉज देखो यहाँ पर तो डिफरेंस 2 2 का है, बट यहाँ पर कितना है 6 और यहाँ पर कितना हो गया 10। तो ये ARITHMETIC PROGRESSION की सीरीज नहीं है, बिकॉज यहाँ पर अगर कोई नंबर बैठ रहा है तो यहाँ पर सेम होना चाहिए। इज इट क्लियर? ये जो दो नंबर के बीच में जो डिफरेंस है वो सेम होना चाहिए, जैसे यहाँ पर भी बन रहा था, यहाँ पर भी बन रहा था, यहाँ पर भी बन रहा है, यहाँ पर नहीं बन रहा है। इज इट क्लियर? यहाँ पर भी बन रहा है। वो नंबर चाहे कोई भी हो, वो 5 हो, 10 हो, 1000 हो, बट ये जो है डिफरेंस दो नंबर के बीच में सेम आना चाहिए, तो वो ARITHMETIC PROGRESSION की सीरीज बन जाती है। कोई दिक्कत? ठीक है, तो होप सो आपको ARITHMETIC PROGRESSION सेम बन गया, आपको समझ में आ गया है। तो देखो ARITHMETIC PROGRESSION में क्या हुआ, ARITHMETIC PROGRESSION is called A P, तो एडिशन और सब्ट्रैक्शन विथ सेम नंबर, एकदम सिंपल मैं बता रहा हूँ। दो नंबर के बीच में डिफरेंस या जो एडिशन हो रहा है वो सेम हो रहा है और वो कॉन्सिक्यूटिव सीरीज बन रही है, जैसे इसमें भी बन रहा है। देखिए अब GEOMETRIC PROGRESSION देखते हैं, इट इज कॉल्ड G P।
The given numbers are said to be geometric progression if the ratio between any two numbers, any consecutive numbers, any two consecutive numbers in the set is the same. अब देखिए यहाँ पर क्या बोला है, 192, 48, 12 एंड 3। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, देखिए ये डिवाइड बाय 4 हो रहा है, ये भी डिवाइड बाय 4 हो रहा है और ये भी डिवाइड बाय 4 हो रहा है। आपको दिखाई दे रहा है? देखिए मैं वन सेकेंड, 192, 48, 12, 3, आप यहाँ से लीजिए, पीछे से शुरू करते तो मल्टीप्लाई हो रहा है 3 से, ये मल्टीप्लाई हो रहा है 3 से, ये मल्टीप्लाई हो रहा है, सॉरी ये मल्टीप्लाई 3 से नहीं 4 से हो रहा है, इट वाज माई मिस्टेक। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई बाय 4, मल्टीप्लाई बाय 4 और यहाँ पर भी मल्टीप्लाई बाय 4। तो देख लो अगर हम आगे से जा रहे हैं इस तरीके से तो ये डिवाइड हो रहा है विद द सेम नंबर और पीछे से आ रहे हैं तो मल्टीप्लाई हो रहा है। उसी तरीके से ARITHMETIC PROGRESSION में है, जिससे हम पीछे से आए, देखिए यहाँ पर ये ऐड हुआ, अगर हम 2 4 6 8 लें तो यहाँ पर ऐड होगा और यहाँ पर आएंगे तो माइनस होगा, तो यहाँ पर भी उसी तरीके से है। तो ARITHMETIC PROGRESSION क्या कहता था, addition and subtraction with the same number, ठीक है। तो यहाँ पर GEOMETRIC PROGRESSION में क्या आएगा, मल्टीप्लिकेशन और division with the same number, multiplication और division with the same number. Is it clear और not, is it clear और नॉट? तो जस्ट सिंपल है, यहाँ पर आपको A.P और G.P, देखो A.P में क्या हो रहा है, एडिशन और subtraction with the same number in the series, in the number series, addition और सब्ट्रैक्शन, या तो एडिशन होना चाहिए या तो सब्ट्रैक्शन, दोनों नहीं होना चाहिए। समझ में आ रहा है? फॉर एग्जांपल कुछ लोग ऐसा करते हैं 2 4 6 8 फिर 6 4, तो ये तो क्या हुआ प्लस टू प्लस टू प्लस टू, फिर यहाँ पर माइनस टू हो गया, तो ये भी नहीं है, यहाँ पर प्लस टू ही होना चाहिए और यहाँ पर भी प्लस टू ही होना चाहिए, तो 10 और यहाँ पर 12 ऐसे ही होना चाहिए। इज इट क्लियर? तो कोई एक ही नंबर ऐड हो और या तो फिर कोई एक ही नंबर सब्ट्रैक्ट हो, इसका मतलब ये है। उसी प्रकार GEOMETRIC PROGRESSION में कोई एक ही नंबर मल्टीप्लाई हो या तो फिर डिवाइड हो, दो में से कोई एक आएगा, यानी कि इन दोनों में से कोई एक आना चाहिए, दोनों नहीं। Is it clear? Is it clear? कोई दिक्कत? सो जस्ट सिंपल है, हमने यहाँ पर GEOMETRIC PROGRESSIONS जो हैं वो सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है। बढ़ते हैं आगे, point number 15। A number which is divisible by a given number is called multiple of the number. For example देखिए यहाँ पर दिया है 3 6 9 12, तो ये क्या है, मल्टीपल ऑफ 3 है। Is it clear? For example ले लेता हूँ 4 8 12 16 20, तो ये क्या है, ये मल्टीपल ऑफ 4 है। तो ये चीज़ यही कहना चाहता है, देखो ये 3 भी है और 1 भी है, ये 4 भी है और 1 भी है। Is it clear?
फॉर एग्जाम्पल मैं कोई और नंबर ले रहा हूँ, ट्वेल्व ले रहा हूँ, एटीन ले रहा हूँ, फिर ट्वेंटी फोर ले रहा हूँ। तो ये जो है ये यहाँ पर क्या हो रहा है, ये मल्टीपल ऑफ सिक्स है, यस, ये है, ये है, ये है। क्या ये मल्टीपल ऑफ थ्री है? यस, मल्टीपल ऑफ थ्री भी है। Is it clear? तो आगे बढ़े, ये और किसके मल्टीपल में है? ये मल्टीपल ऑफ टू भी है। Is it clear? देखिए छः से भी मल्टीप्लाई हो रहा है, तीन से भी हो रहा है, दो से भी हो रहा है, एंड वन से तो होगा ही होगा। तो यहाँ पर ये लॉजिक यहाँ पर जाता है। सो होप सो गाइज आपको ये इतनी चीज़ें क्लियर हैं। तो देखिए हमने डेफिनेशन नंबर फिफ्टीन जो है यहाँ पर सक्सेसफुली कंप्लीट कर ली है। कोई डाउट है तो मुझे काउंटर क्वेश्चन कर सकते हो आप, कोई भी डाउट है तो आप मुझे काउंटर क्वेश्चन कर सकते हो। वैसे मेरी कोशिश यही रहेगी कि आपको डाउट ना रहे, मैं कुछ इसी तरीके से आपको पढ़ाऊँ, ठीक है। क्लियर है आप सभी को? यस और नो? यस और नो? ठीक है। तो चलो बढ़ते हैं आगे। आगे क्या दिया गया है? NUMBER LINES देखिए यहाँ पर आपको दी गई है। देखो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो बुक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, magical book for fast track mental math से। मैं जो हूँ आपको इस बुक से मैं पढ़ा रहा हूँ। अगर आपने भी ये बुक परचेज़ नहीं की है अभी तक तो परचेज़ कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इसकी लिंक दे दूँगा, आप अलग-अलग वेब पोर्टल से परचेज़ कर सकते हो। आपको गूगल में लिखना है magical book for fast track mental maths, उसका कवर पेज मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। तो आप ये बुक परचेज़ करेंगे तो आपके लिए बहुत ही हेल्प मिलेगी। Is it clear? तो चलो बढ़ते हैं आगे। The number line, number line shows, shown below देख लेते हैं। uh, अब इसको हम सिंगल पेज पे कर लेते हैं थोड़ा सा। Yes, that is a thing. देखो यहाँ पर arrow heads are drawn at both ends of the lines and indicate that the line continues. देखिए यहाँ पर देखिए दोनों तरफ ऐसी लाइन बताई गई है। ये क्यों बताई जाती है? बिकॉज ये नंबर जो है वो कंटिन्यू है। Is it clear? Continue to be infinite length, ये अनंत है। Hence the numbers continue up to infinite on both the sides. समझ में आया? एक्चुअली ये लॉजिक होता है। हम यहाँ पर बोल देते हैं डॉट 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 डॉट, ये एरो क्या बता रहा है कि ये बढ़ ही रहा है आगे, तो कहाँ तक बढ़ रहा है? इन्फिनिट टाइम्स बढ़ रहा है। To the left of the zero on the line are negative number. देखिए यहाँ पर देखो लेफ्ट कौन सा, आपका लेफ्ट, तो आप इस तरफ मूव करके बैठे हो तो ये आपका लेफ्ट है। तो लेफ्ट साइड में जो है नेगेटिव Integers दिए हैं, negative numbers, and its right are the positive number. अब जीरो के लेफ्ट हैंड साइड आप यहाँ पर बैठे हो तो आपके लेफ्ट हैंड साइड में नेगेटिव नंबर्स है, आपके राइट हैंड साइड में पॉजिटिव Integers हैं।
For any two numbers on the number line the one that is on the right is greater and the number on the left side is a smaller. देखिए जैसे जैसे हम राइट हैंड साइड पे जा रहे हैं तो नंबर बढ़ रहा है, तो हमेशा जीरो जो है, जीरो यहाँ पर अगर हम राइट हैंड साइड पे जाएंगे तो ये देखो ये ग्रेटर देन नंबर बनता जाएगा। Is it clear? ये यहाँ पर आपके राइट हैंड साइड पे बड़े नंबर रहेंगे, आपके लेफ्ट हैंड साइड पे छोटे नंबर रहेंगे। अब देखिए मैं अगर यहाँ पर बता दूँ कि आपके पास थ्री है एंड थर्टीन है तो बड़ा नंबर कौन सा है? थर्टीन है। बट अगर मैं आपको ये बोलूँ कि माइनस थ्री है एंड थर्टीन है तो बड़ा नंबर कौन सा है? माइनस थ्री है। समझ में आ रहा है? आपके राइट हैंड साइड में सबसे बड़ा नंबर ही रहेगा। कई सारे कैंडिडेट को लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट में डिफरेंस मालूम नहीं होता कि भाई ग्रेटर देन एंड जो स्मॉलर नंबर है हम उसको कैसे डिटरमाइन करें। तो अगर हम बात करें यहाँ पर क्या होगा, जो राइट हैंड साइड में नंबर आता है वो बड़ा आता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने माइनस नाइन्टी नाइन लिख दिया एंड माइनस वन है, तो कौन सा नंबर बड़ा है? माइनस वन। कौन सा नंबर छोटा है? Minus ninety nine. Is it clear? Just simple है, लेफ्ट हैंड साइड वाले जो नंबर है वो हमेशा छोटे रहेंगे, राइट हैंड साइड वाले नंबर हमेशा बड़े रहेंगे। ये यहाँ पर डेफिनेशन कह रही है, ठीक है। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? तो जस्ट सिंपल है, आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर सिक्सटीन पे। For example minus one to the right of minus two, therefore minus one is a greater than minus two. देखो मैंने यही बताया अभी, minus one is to the left of 3, therefore minus 1 is a smaller than 3 and so on. Is it clear? If A is greater than B then minus A is a smaller than B. Just समझ लीजिए, फॉर एग्जाम्पल देखिए ये क्या कहना चाहता है, मैं आपको ये बता देता हूँ। जस्ट सिंपल है, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पर, यहाँ पर अगर हम लिखते हैं 99 और यहाँ पर लिख देते हैं 3, ठीक है। एक्चुअली चलो हमें, हमने उल्टा लिख दिया, हम अकॉर्डिंग टू लाइन लिखते हैं। यहाँ पर 0 है, यहाँ पर मैंने 3 लिखा, ठीक है, और यहाँ पर 99 लिखा। तब मुझे बता इन दोनों में छोटा कौन है? नंबर 3 है। Is it clear और नॉट? 99, 99 जो है वो बड़ा है किससे? 3 से। बट यही चीज़ अगर नेगेटिव में जाती है तो क्या होगी? माइनस थ्री है एंड माइनस नाइन्टी नाइन है। तो मैंने बोला कि लेफ्ट साइड वाली फिगर हमेशा छोटी होगी, तो उस केस में क्या हो जाएगा? उस केस में क्या हो जाएगा? 99 minus ninety nine is a less than minus three. Is it clear? या तो फिर इसमें उल्टा हो जाएगा, minus three is a greater than minus ninety nine. Is it clear? देखिए if A is greater than B then minus A is a smaller than B, यही चीज़ बता रहा है।
जो फिगर पॉजिटिव में बड़ी होती है किसी और फिगर के साथ, वही फिगर नेगेटिव साइन में छोटी होती है उसी फिगर के साथ। एग्जैक्टली इन्वर्स रिलेशनशिप है, पूरा उल्टा रिश्ता है पॉजिटिव एंड नेगेटिव नंबर्स के बीच में। जो पॉजिटिव में बड़ा होगा वो नेगेटिव में छोटा हो जाएगा। जस्ट सिंपल है, यही चीज़ें हैं। That is A is greater than B then minus A is less than B minus B and if A is smaller than B, अगर ए जो है वो छोटा है, फॉर एग्जांपल अगर हम बोल देते हैं तीन जो है वो छोटा है पाँच से, ठीक है, three is a smaller than five, तो यहाँ पर क्या होगा, three is a smaller than five then minus A is greater than, अब यहाँ पर माइनस थ्री है और माइनस फाइव है, तो माइनस थ्री बड़ा बनेगा माइनस फाइव से। एक चीज़ याद रखिए, राइट हैंड साइड वाली फिगर हमेशा बड़ी होती है एंड लेफ्ट हैंड साइड वाली फिगर हमेशा छोटी होती है। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर जो है ज़ीरो लिखना है, वन टू थ्री। आपको कन्फ्यूज़न है तो आप ये लाइन ज़रूर ड्रॉ कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। आपको ये लाइन एटलीस्ट आपको हंड्रेड तक के नंबर्स आने चाहिए, इतना आप याद रखना, ठीक है। <laughs> अब हम इसमें और कुछ नहीं कर सकते, इसमें आपको हंड्रेड तक की गिनती आनी चाहिए और आपको इस तरीके से लिख देना है zero one two three four. अब आपको अगर कन्फ्यूज़न है तो ये लाइन लिखकर आप कर सकते हैं। तो देखिए nine is greater than six but minus nine is less than minus six, is it clear? तो ये इसी तरीके से कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, आप इसे ध्यान से देखिए और सॉल्व कीजिए, ठीक है। कोई दिक्कत? तो देखिए मैंने जो है यहाँ पर आपकी जो बेसिक डेफिनेशंस थी, जो भी बेसिक इंपॉर्टेंट डेफिनेशन जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वही मैंने ली है, कोई ज़्यादा ये नहीं किया है मैंने, लैप्स नहीं किया है। जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है वो मैंने यहाँ पर आज कवर कर ली है, ठीक है। सो गाइज होप सो आपको आज का लेक्चर पसंद आया होगा। देखिए अगर आपको आज का लेक्चर पसंद आया है तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। मैंने बहुत ही बेसिक लेवल से करवाया है, अब हम धीरे धीरे एडवांस लेवल पे जाना शुरू करेंगे। हालांकि अभी जो है हमारा बेसिक कैलकुलेशन ही है, ठीक है, बट कल नेक्स्ट लेक्चर में मैं कुछ लेने वाला हूँ important notes about types of numbers. जो types of numbers हैं उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स लेने वाला हूँ। तो आपको अगर ये आगे पढ़ना है तो आप ये बुक ज़रूर परचेज़ कर लीजिएगा, बहुत ही डीपली आपका एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। तो आपको मैं यही बुक रिकमेंड करता हूँ, इतना डीपली आपको किसी और बुक में शायद ही मिले, तो आप ये बुक ज़रूर परचेज़ कीजिएगा, ठीक है। एंड uh, आपको एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ कि ये जो वीडियो है आप सभी को शेयर कर दीजिए जिसको भी Mathematics कमज़ोर लगता है, जो अपने आप को समझता है कि मैं मैथ्स में बहुत कमज़ोर हूँ। देखिए मैं वन टू वन हर एक चीज़ कवर करने वाला हूँ। जो भी कैंडिडेट इसको वन टू वन सभी लेक्चर्स देखेगा उसको मैथ्स में इतना बढ़िया कमांड हो जाएगा, छोटी छोटी चीज़ों में भी वो वर्बली कैलकुलेशन करेगा और बड़ी से बड़ी जो भी कैलकुलेशंस रहेगी उसमें भी वो वर्बल कैलकुलेशन कर लेगा, ठीक है। सो गाइज आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए एक बार, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड ये जो वीडियो है आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। सभी के लिए ये लेक्चर इम्पोर्टेंट है, ये सेशन, आज का सेशन इम्पोर्टेंट है। जिनको भी कन्फ्यूज़न है उनका कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगा Mathematics को लेकर, ठीक है। सो गाइज, आज हम यहीं पे रुकते हैं। आपको एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, thank you for watching this video and be touch with us. Thank you.